Cut tool का बिल्कुल कैंची की तरह इस्तेमाल होता है। Cut tool लें, फिर पॉइंट से पॉइंट तक क्लिक करें जहां से आप कट करना चाहते हैं। यह पीस ग्रेडेड है, अतः जब यह मैसेज आए कि पीस काटते हुए कंटूर के साथ जीरो ग्रेड रखें तो आप हाँ पर क्लिक करें। और जब भी हम कट करेंगे तो हमें बताना होगा कि जहां कट किया है वहां कितना सीम अलाउंस देना है। यहाँ आधा इंच दिया है, ओके करें। अब हमारा पीस कट गया है। अब हम दूसरी जगह पॉइंट से पॉइंट तक कट करेंगे, फिर ओके करेंगे, हाँ में जवाब दें और सीम अलाउंस डालें। पीसों को अलग करने के लिए सेलेक्ट टूल पर जाएं और पीसों पर क्लिक करके ड्रैग करें। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने कहाँ कट किया है और सीम अलाउंस डाला है।